Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। बने रहिए हमारे चैनल के साथ। क्यों? क्योंकि हम आपको 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराते हैं। जैसे कि आप हमारे पीछे देख रहे हैं कि यहाँ पर Magnet Brains के टेस्ट पेपर आपको 100% फ्री प्रोवाइड कराए जा रहे हैं। सिर्फ आपको ये टेस्ट पेपर ही 100% फ्री प्रोवाइड नहीं कराए जा रहे हैं, आपको यहाँ पर किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ, आपका olympiad, NTSE, UPSC, state board, Hindi medium, English medium, जितना भी स्टडी मटेरियल है आपको टोटली 100% फ्री प्रोवाइड कराया जाता है। हम कभी ऐसा नहीं करते कि हमने आपको दो वीडियो फ्री में दिए और उसके बाद हम बोलते हैं कि आपको हर क्लास के लिए इतना स्टडी मटेरियल परचेज करना पड़ेगा या इतना कोई स्कीम लेनी पड़ेगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप जिस भी क्लास में जाकर कुछ भी देखना चाहते हैं आपको टोटली फ्री प्रोवाइड होगा। तो हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि हमारी कोशिश रहती है कि आप सभी का स्टडी बहुत ही स्मूथली चलती रहे। तो जैसे आप देख रहे हैं कि आज हम आपके लिए Magnet Brains टेस्ट पेपर लेकर आए हैं। ये टेस्ट पेपर आपको पहले ही प्रोवाइड कराए जा चुके हैं, इनका पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराया जा चुका है। I hope आप सभी ने इसको सॉल्व कर लिया होगा। आज हम इसका आपको सोल्यूशन कराएंगे। तो देखते हैं कि ये कौन सी क्लास का है और कौन सा चैप्टर है। क्लास है हमारी 10th Hindi Course B की बुक है स्पर्श भाग 2, उसका अध्याय है 8। ये आठवां अध्याय है हमारा गद्यखंड का kartoos. याद रखिएगा गद्यखंड काव्यखंड अलग अलग है, तो उसमें तो ये गद्यखंड का आठवां अध्याय है kartoos. तो ये किस तरीके से जो है वज़ीर अली के बारे में था, कैसे उन्होंने जो है अपने देश की स्वतंत्रता के अंग्रेज़ों के खिलाफ बिल्कुल बगावत करी और अपने देश को स्वतंत्र कराने के लिए वो कितने कार्यरत थे, उनकी बहादुरी का पूरा डिस्कशन था। ये एक एकांकी थी जो हमने पढ़ी थी। अब इसके जितने भी क्वेश्चंस आपको दिए गए होंगे, I hope आप सभी ने इसको सही टिक मार्क किया होगा, लेकिन इस सोल्यूशन के साथ आप उन्हें ज़रूर मैच कर लीजिए। तो क्या है, सबसे पहले हमारे पास आ रहा है गद्यांश आधारित बहुविकल्पीय प्रश्न। हमारे इस क्वेश्चन पेपर में आपको दो गद्यांश दिए गए थे, इन दोनों ही गद्यांश के आपके पांच पांच बहुविकल्पीय प्रश्न हैं और साथ ही 10 आपके वस्तुपरक प्रश्न भी दिए गए हैं जो पूरे चैप्टर से दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं गद्यांश संख्या 1 और फिर इसके बहुविकल्पीय प्रश्नों को देखते हैं। तो क्या है गद्यांश हमारा, किस्सा क्या हुआ था, उसको उसके पद से हटाने के बाद हमने वजीर अली को बनारस पहुंचा दिया और 3 लाख रुपया सालाना वजीफा मुकर्रर कर दिया। कुछ महीने बाद गवर्नर जनरल ने उसे कलकत्ता यानी कि कोलकाता तलब किया। वजीर अली कंपनी के वकील के पास गया जो बनारस में रहता था और उससे शिकायत की कि गवर्नर जनरल उसे कलकत्ता क्यों तलब करता है। वकील ने शिकायत की परवाह नहीं की, उल्टा उसे बुरा भला सुना दिया।
वजीर अली के तो दिल में यूं भी अंग्रेजों के खिलाफ नफरत कूट कूट कर भरी है, उसने खंजर से वकील का काम तमाम कर दिया। तो किस तरीके से जो है कर्नल बात कर्नल और लेफ्टिनेंट बात कर रहे होते हैं आपस में, वो बताते हैं कि किस तरीके से वजीर अली को उसके पद से हटाकर जो है बनारस भेजा गया और बनारस में बार बार उनको जो है गवर्नर जनरल कलकत्ता तलब कर रहे थे। इससे वो काफ़ी नाखुश थे, तो इसकी शिकायत करने के लिए वो बनारस में वकील के पास जाते हैं। तो वकील क्या है, उनकी पर शिकायत की परवाह नहीं करता, उल्टा खुद उन्हें उल्टा सीधा सुना देता है। इसका नतीजा क्या होता है, जो है वजीर अली बहुत गुस्सा हो जाते हैं और उस वकील का कत्ल कर देते हैं। अब इसी पे आधारित बहुविकल्पीय प्रश्न है। क्या पूछा गया है? प्रश्न संख्या एक, प्रस्तुत गद्यांश के पाठ और लेखक का क्या नाम है? ये जो हमारे पास पाठ आया है, ये इसका पाठ का नाम क्या है और लेखक का क्या नाम है। याद रखिए, जितने भी आपके बुक में पाठ दिए हैं उनके लेखकों के नाम आपको अच्छे से पता होने चाहिए, क्योंकि ये कहीं पर भी पूछे जा सकते हैं। तो क्या दिया है? kartoos हबीब तनवीर, ताता वामीरों की कथा लीलाधर मंडलोई, अब कहा दूसरे के दुख में दुखी होने वाले निदा फाजली, बड़े भाई साहब प्रेमचंद्र। तो सही क्या इसका ऑप्शन है? इसका ऑप्शन है नंबर वन kartoos हबीब तनवीर। पाठ का नाम है kartoos और लेखक है इसके हबीब तनवीर। प्रश्न संख्या दो है, गद्यांश के आधार पर बताइए कि वजीर अली को किसने बनारस पहुंचाने में मुख्य भूमिका निभाई थी? किसने उनको बनारस पहुंचाया था? इस, किसने इस चीज की भूमिका खासतौर से निभाई थी? अंग्रेजों ने, शहादत अली ने, आसिफुद्दौला ने या वकील ने? तो उनको जो है पहुंचाने का काम किया था खुद उन्हीं के चाचा शहादत अली ने। उनको उस पद अंग्रेजों के साथ मिल, मिला, अंग्रेजों ने शहादत अली को अपने साथ मिला लिया था और मिलकर वजीर अली को उनके पद से हटा दिया था। प्रश्न संख्या तीन है, वजीर अली ने कंपनी के वकील से क्या शिकायत की? क्या वो शिकायत लेकर गए थे क्या कि वकील के पास कि बार बार उन्हें गवर्नर जनरल कोलकाता क्यों बुलाते हैं? तो क्या है ऑप्शन देखिए, गवर्नर जनरल ने उसे कलकत्ता क्यों बुलाया है, गवर्नर जनरल ने उसे बनारस क्यों भेजा, वह कंपनी बाग में क्यों नहीं रह सकता, वह अंग्रेजों के खिलाफ आवाज क्यों नहीं उठा सकता? तो इसका सही ऑप्शन हमारा क्या है, गवर्नर जनरल ने उसे कलकत्ता क्यों बुलाया है, वो इस बात की शिकायत लेकर वकील के पास गया था। प्रश्न संख्या चार है, किस घटना ने वजीर अली के क्रोध को और अधिक भड़का दिया? क्या चीज हुई थी जिसके कारण जो है वजीर अली का क्रोध जो था वो और ज्यादा उत्तेजित, पहले तो उन्हें अंग्रेजों पर क्रोध था ही, और क्या घटना हुई जिससे उनका क्रोध बढ़ गया था? तो क्या था, वकील ने उनकी शिकायत पर ध्यान न देकर उसे बड़ा भला बुरा सुनाया, वकील द्वारा उसका साथ ना देने पर, कंपनी के वकील को बनारस भेजे जाने पर, वजीर अली को पद से हटाए जाने पे। तो सही ऑप्शन क्या है आपका नंबर वन, वकील ने उसकी शिकायत पर ध्यान ना देकर उसे भला बुरा सुनाया। इस बात से वजीर अली को का गुस्सा बहुत ज्यादा भड़क गया था।
प्रश्न संख्या पांच है, अंग्रेजों द्वारा किसको पद से हटाया गया था? किसे पद से हटाया गया था अंग्रेजों द्वारा? शहादत अली को, कंपनी के वकील को, वजीर अली को या गवर्नर जनरल को? तो किसको पद से हटाया गया था? वजीर अली को जो है पद से हटाया गया था। तो यहाँ पर पहला गद्यांश, उसके पांच बहुविकल्पीय प्रश्न यहाँ पर पूर्ण होते हैं। अब हमारे पास आएगा हमारा दूसरा गद्यांश। क्या है? वजीर अली की आजादी बहुत खतरनाक है, हमें किसी न किसी तरह इस शख्स को गिरफ्तार कर ही लेना चाहिए। पूरी एक फौज लिए उसका पीछा कर रहा हूं और बरसों से वो हमारी आंखों में धूल झोंक रहा है और इन्हीं जंगलों में फिर रहा है और हाथ नहीं आता। उसके साथ चंद जाबाज हैं, मुट्ठी भरा आदमी मगर ये दमखम है। सुना है वजीर अली जाति तौर से भी बहुत बहादुर आदमी है, बहादुर ना होता तो यू कंपनी के वकील को कत्ल कर देता। ये कत्ल का क्या किस्सा हुआ था कर्नल? तो यहाँ पर कर्नल और लेफ्टिनेंट, कर्नल ये सारी बात जो है वो लेफ्टिनेंट को बता रहे होते हैं। तो ये वकील की हत्या की बात जब कर्नल करते हैं तो वो पूछते हैं कि क्या बात हुई थी कर्नल, वो हमें बताइए, लेफ्टिनेंट पूछते हैं। तो अब इस गद्यांश पे आधारित प्रश्न है, प्रश्न संख्या पहला इस गद्यांश का, लेकिन हमारे प्रश्न पत्र का प्रश्न संख्या छह है। क्या हमें किसी ना किसी तरह इस शख्स को गिरफ्तार कर लेना चाहिए? वाक्य में हमें शब्द किसके लिए प्रयोग हुआ है? हमें शब्द किसके, किसने बोला है? तो जाहिर सी बात है वही होगा। तो कौन है यहाँ पर? वजीर अली, वकील, कर्नल या सिपाही? तो यहाँ पर हमें शब्द जो इस्तेमाल किया गया है वो कर्नल बोल रहा था, कर्नल बात कर रहा था, तो कर्नल अपने लिए इस्तेमाल कर रहा था कि हमें इसे जरूर पकड़ लेना चाहिए। अब इसमें अगर एक ऑप्शन और आता है, देखिए मान लीजिए इस वकील की जगह यहाँ पर अगर अंग्रेज आ जाता है तो भी वो सही ऑप्शन होगा, क्योंकि कर्नल तो अंग्रेज ही था, तो हमें शब्द में अंग्रेज भी शामिल हो जाते हैं। तो अगर वो बोला जाता है तो वो भी सही है। इसमें अंग्रेज ऑप्शन नहीं है, कर्नल है, तो आप यहाँ पर कर्नल पे मार्क करेंगे। अगर अंग्रेज आता है तो हमें शब्द के, हमें शब्द अंग्रेज के लिए भी इस्तेमाल किया गया है। प्रश्न संख्या सात है, जंगलों में कौन फिर रहा था? कौन जो है जंगलों में मारा मारा फिर रहा था? लेफ्टिनेंट, शहादत अली, गवर्नर जनरल या वजीर अली? तो सही ऑप्शन हमारा क्या है? वजीर अली जो है उन्हीं जंगलों में फिर रहा था कुछ जाबाज सिपाहियों के साथ में। प्रश्न संख्या आठ है, गद्यांश में वजीर अली की किस विशेषता पर प्रकाश डाला गया है? किस उसकी क्वालिटी के बारे में बताया गया है? डरपोक, कामचोर, बहादुर या हत्यारा? तो सही क्या है? वो जाति तौर पर भी एक बहादुर व्यक्ति है, ये चीज बताई गई थी। तो उसकी क्या बताया गया है कि वो बहुत ही बहादुर है।
प्रश्न संख्या नौ है, कंपनी के वकील की हत्या क्यों की गई थी? जो कंपनी का वकील था उसकी हत्या क्यों की गई थी? क्योंकि वह अंग्रेजों का सहायक या मददगार था, क्योंकि वह अपने पद का दुरुपयोग कर रहा था, क्योंकि वह देशद्रोही था, क्योंकि वह वजीर अली का सहयोगी था। तो सही ऑप्शन इसका क्या है? क्योंकि वह अंग्रेजों का सहायक या मददगार था, वो उनका मदद था और जो वजीर अली है उसे अंग्रेजों की तरफ के खिलाफ जो है बहुत ही ज़्यादा मन में भरा हुआ था। तो जब उसने ऐसी हरकत करी तो उसने अंग्रेज समझ के उसको हत्या, वकील की हत्या कर दी थी। प्रश्न संख्या दस है, वजीर अली को पकड़ने के लिए कर्नल क्या कर रहा था? वजीर अली को पकड़ने के लिए कर्नल ने क्या किया था? तो क्या था? शहर में पोस्टर लगवा रहा था, एक फौज लिए उसका पीछा कर रहा था, उसके संबंध में जानकारी एकत्र कर रहा था, उसके लिए गुप्त योजना बना रहा था। तो क्या था? जो है कर्नल वो एक फौज लिए उसका पीछा कर रहा था। कहां पर? जंगल में उसकी एक फौज लेकर उसका पीछा कर रहा था। तो यहां पर हमारे जो है ऑब्जेक्टिव यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न समाप्त होते हैं। अब हमारा क्या शुरू होगा? सब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि वस्तुपरक प्रश्न शुरू होंगे। चलिए देखते हैं। प्रश्न संख्या ग्यारह है, लेफ्टिनेंट ने आदमी है या भूत का प्रयोग किसके लिए तथा क्यों किया था? लेफ्टिनेंट ने किसके लिए आदमी है या भूत शब्द का इस्तेमाल किया था और क्यों किया था? तो जाहिर सी बात है इस शब्द का इस्तेमाल वजीर अली के लिए किया गया था। लेफ्टिनेंट ने आदमी है या भूत का प्रयोग वजीर अली के लिए किया क्योंकि वह अंग्रेजों की आंखों में धूल झोंकते हुए कभी भी उनके हाथ नहीं लगता था। मतलब उसी जंगल में पूरी अंग्रेजों की फौज ने डेरा डाल रखा है, उसी जंगल में वजीर अली भी है, लेकिन वो फौज उन्हें पकड़ नहीं पा रही। तो मतलब उस किस तरीके से वो अपने आप को डिसअपियर कर रहा था उस पूरी फौज के सामने, तो इसीलिए लेफ्टिनेंट ने चीज कही। कर्नल के सिपाहियों ने वजीर अली को पकड़ने के लिए पूरा जंगल छान मारा। वह कई हफ्तों तक डेरा डाले रहे परंतु वजीर अली को गिरफ्तार ना कर सके। कारण क्या था? उसी जंगल में उसे इतने दिनों से खोज रहे थे मगर उनको वो उसको पकड़ नहीं पा रहे थे। प्रश्न संख्या बारह है, कर्नल ने वजीर अली की किस कामयाबी का वर्णन किया है? किस कामयाबी क्या बताया है? कर्नल ने वजीर अली की की किस कामयाबी का वर्णन, कौन सी कामयाबी जो है वजीर अली ने हासिल कर दी जिसका वर्णन उन्होंने पाठ में किया है। तो क्या है? कर्नल ने बताया कि वजीर अली ने लगभग पांच महीने ही अवध राज्य पर शासन किया था। अब जब उनके जो अब्बाजान थे आसफुद्दौला, जब वो गद्दी से हटे तो इनका पुत्र वजीर अली बैठा। तो वो सिर्फ कितने महीने के लिए था? सिर्फ पांच महीने के लिए गद्दी पे बैठा, क्योंकि आसफुद्दौला के जो भाई थे शहादत अली, तो वो चाहते थे गद्दी पे बैठना, लेकिन जब आसफुद्दौला की मृत्यु हुई तो जाहिर सी बात है उनके पुत्र को मिलना था, तो वजीर अली को बैठा। अब यहाँ शहादत अली को बहुत ज़्यादा खुंदस हो गई थी, वजीर अली से। तो अब पांच महीने तक वो गद्दी पर बैठे रहे, राज्य पर शासन किया और इन पांच महीने के भीतर ही उसने अपनी बहादुरी एवं वीरता के बल पर अवध के दरबार को अंग्रेजी प्रभाव से मुक्त करा देने में लगभग कामयाबी हासिल कर ली। तो क्या कामयाबी? पांच महीने के अंदर अवध के शासन राज्य में जितने भी अंग्रेजी प्रभाव के लोग थे उनको निकाल के बाहर करना, लगभग मतलब काफी हद तक बाहर कर दिया था। अब अगर अंग्रेज शहादत अली के साथ मिलकर षड्यंत्र नहीं रचते और वजीर अली को पद से नहीं हटाते तो पूरी तरीके से अवध का शासन अंग्रेजों से मुक्त हो चुका होता। तो शहादत अली ने जो है किसका साथ दिया था? अंग्रेजों का साथ दिया था वजीर अली को पद से हटाने के लिए। तो ये स्टोरी अपने दिमाग में पूरा क्लियर रखिएगा, तो किसी भी तरह के प्रश्न आए तो आपके लिए सॉल्व करना मुश्किल नहीं होगा। तो क्लियर हो गया कौन सी कामयाबी थी? अवध के शासन को लगभग अंग्रेजी प्रभाव से मुक्त करना, सिर्फ पांच महीने के अंदर। प्रश्न संख्या तेरह है, शहादत अली और कर्नल के बीच कैसे संबंध थे? जो शहादत अली यानी कि वजीर अली के जो चाचा थे और आसफुद्दौला के भाई, उनका संबंध कर्नल के साथ कैसा था? तो यहाँ पर क्या देखेंगे हम, शहादत अली और कर्नल के बीच अच्छी मित्रता थी। कर्नल भली भांति जानता था कि शहादत अली ऐश पसंद आदमी है, अतः अपने हित के लिए उसने शहादत अली से दोस्ती की थी, जिसके बदले शहादत अली ने कर्नल को अपनी आधी दौलत के साथ दस लाख रुपए नकद दिए थे। तो वहां पर शहादत अली को अंग्रेजों ने एक प्रलोभन दिया था राजगद्दी का, और इसी गद्दी को पाने के लिए उसने कर्नल से मित्रता करी। अब इसमें क्या था कि उसने जो है उसके बदले में आधी दौलत दे दी और दस लाख रुपए और नगद दिए थे। प्रश्न संख्या चौदह है, कर्नल ने खतरनाक आदमी किसे और क्यों कहा है? किसको बोला खतरनाक आदमी और क्यों बोला? तो जाहिर सी बात है लेफ्टिनेंट और कर्नल के बीच में बात हो रही थी वजीर अली के बारे में। तो वहां पर अब वजीर अली ने जो है ना इसके अलावा अंग्रेजों से जो है मोर्चा लेने के लिए कई लोगों से दोस्ती कर ली, जिसमें शमशुद्दौला थे और आपके अफगानिस्तान के नवाब को भी यहाँ बुलाना चाहते थे। तो इन सभी को वहां पर उन्होंने मिक्स तौर पर जो है खतरनाक बोला, लेकिन जो सबसे खतरनाक बोला है वो किसको बोला है? शमशुद्दौला को। तो क्या बोला है? कर्नल ने शमशुद्दौला को खतरनाक आदमी कहा है क्योंकि वह अंग्रेजों का दुश्मन था और उन्हें हिंदुस्तान से बाहर फेंकना चाहता था। उसने अंग्रेजों को हिंदुस्तान से बाहर निकालने के लिए अफगानिस्तान के बादशाह शाह जमा को हिंदुस्तान पर हमला करने का आमंत्रण दिया ताकि वे दोनों मिलकर हिंदुस्तान को अंग्रेजों के शासन से मुक्त करा सकें। तो वजीर अली का डर तो था ही, और वजीर अली जो है वो शमशुद्दौला के साथ में था, उनके हेल्प कर रहा था। क्यों? क्योंकि अफगानिस्तान से शाह जमा को यहाँ पर उनकी हेल्प के लिए बुलाना था। तो जो वार्तालाप चल रही थी, जो संवाद कर्नल और लेफ्टिनेंट के बीच चल रहा था, उसमें उन्होंने शमशुद्दौला को जो है वो सबसे खतरनाक आदमी बताया है।
प्रश्न संख्या पंद्रह है, अफगानिस्तान के बादशाह को हिंदुस्तान पर हमला करने के लिए वजीर अली ने क्यों बुलाया था? क्या कारण था वजीर अली ने उनको यहाँ पर बुलाया था? वजीर अली की इच्छा थी कि शाह जमा की मदद से पहले अवध के शासन पर कब्जा करें, यानी कि अफगानिस्तान जब यहाँ पर हमला करे उससे पहले अवध की गद्दी पर वजीर अली जो हैं वो काबिज अपना कब्जा कर लें। उसके पश्चात अंग्रेजों को हिंदुस्तान से बाहर भगाने की कोशिश करें, इसलिए अफगानिस्तान के बादशाह को हिंदुस्तान पर हमला करने के लिए वजीर अली ने बुलाया था। तो वो चाहते थे कि जब भाई अवध की गद्दी हमारे पास हो जाएगी तो वहाँ का राज्य होगा, वहाँ की सेना होगी, तो जब शाही जमा हिंदुस्तान पर हमला करेंगे अंग्रेजों को यहाँ से भगाने के लिए, तो अवध का शासन जो है वो शाह जमा की मदद करेगा और अंग्रेजों को यहाँ से बाहर भगाना आसान होगा। प्रश्न संख्या सोलह है, लेफ्टिनेंट व्यक्तिगत स्तर पर वजीर अली को बहादुर क्यों मानता था? पठित पाठ kartoos के आधार पर उत्तर दीजिए। लेफ्टिनेंट उन्हें बहादुर क्यों मानता था, क्या कारण था व्यक्तिगत तौर पे अगर वो बोला जाए तो, तो वो उनको ऐसा क्यों समझता था? kartoos पाठ के अंतर्गत लेफ्टिनेंट व्यक्तिगत स्तर पर वजीर अली को बहुत बहुत बहादुर इसलिए मानता था क्योंकि लंबे समय से उनके हाथ नहीं आ रहा था। एक अकेले व्यक्ति ने ब्रिटिश शासन की एक पूरी फौज की नाक में दम कर रखा था। अब देखिए, एक अकेला व्यक्ति है और चंद लोग उसके साथ और हैं, पूरी फौज लेके उसके पीछे पड़े हैं और वो हाथ नहीं आ रहा है, तो यानी कि वो बहुत ही बहादुर और चालाक व्यक्ति है। तो लेफ्टिनेंट की अपनी एक व्यक्तिगत या जाति तौर पर ये राय थी। प्रश्न संख्या सत्रह है, वजीर अली किस पद पर था, उसे कंपनी ने उस पद से क्यों हटाया? कौन से पद पर था वजीर अली? वजीर अली था अवध के नवाब के तौर पे, और उन्होंने क्यों हटाया? क्योंकि वहां से इनका शासन समाप्त कर रहे थे वजीर अली अंग्रेजों का, इसलिए। तो क्या था, वजीर अली को अवध के नवाब का पद मिला था, उसे कंपनी ने जबरन पद से हटा दिया क्योंकि कंपनी ने उसे अपने लिए खतरा मानती थी तथा अपना शत्रु समझती थी। वह अपने किसी चाटुकार व्यक्ति को उस पद पर बैठाना चाहती थी जिससे कंपनी को लाभ हो सके। तो अब अंग्रेज क्या चाहते थे, वजीर अली अंग्रेजों के खिलाफ था, पांच महीने गद्दी में बैठने में ही उन्होंने अंग्रेजों के नाक में दम कर लिया। अब अगर वजीर अली को गद्दी पर रहते तो वो पूरी तरीके से अंग्रेजों का सफाया अवध से कर देते। तो उन्होंने सोचा कि हम वजीर अली को ही गद्दी से हटा देते हैं और अवध पर हम किसी ऐसे अवध की गद्दी पे हम ऐसे व्यक्ति को बिठालते हैं जो हमारे लिए काम करता हो। तो ऐसा व्यक्ति था कौन? शहादत अली।
प्रश्न संख्या 18 है, kartoos पाठ के आधार पर लिखिए कि जंगल में दूर से आते अनजान सैनिक को देखकर कर्नल और लेफ्टिनेंट ने क्या अनुमान लगाया। अब पाठ में अंत में क्या होता है ना, एक सिपाही दौड़ आ रहा होता है बहुत तेजी से दौड़ता हुआ, तो जब दौड़ते टापू की आवाज आती है, धूल उड़ती हुई आती है, तो उन दोनों को उस चीजों को सुन के और देख के कर्नल और लेफ्टिनेंट ने क्या अंदाजा लगाया था, ये आपको पाठ के आधार पर लिखना है। तो क्या था, kartoos पाठ के अनुसार जंगल में दूर से आते अनजान सैनिक को देखकर कर्नल और लेफ्टिनेंट ने यह अनुमान लगाया कि वह वजीर अली को जानने वाला कोई सैनिक होगा जो हमसे मिलकर उसे गिरफ्तार करवाना चाहता है। तो क्या अनुमान लगाया कि वजीर को, वजीर अली को जानने वाला कोई जो सैनिक होगा जो हमसे मिलने आया है कि हमारी मदद कर दीजिए, हम वजीर अली को पकड़ लेते हैं। तो ये चीज उन्होंने सोची थी। प्रश्न संख्या 19 है, प्रस्तुत एकांकी से हमें क्या शिक्षा मिलती है। अब ये जो एकांकी हमने पढ़ी kartoos, इससे हमें क्या शिक्षा प्राप्त होती है। तो देखिए यहाँ पे आप सभी ने ये kartoos पढ़ी है तो आपको कई तरीके के व्यूज आ रहे होंगे कि हमें ये शिक्षा मिलती है, ये शिक्षा मिलती है, लेकिन यहाँ पे आपको एक कंबाइंड एक चीज बनानी होगी। तो जाहिर सी बात है इसमें सबके आंसर अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन कोशिश करिए कि बहुत सारी शिक्षाएं आपको नहीं लिखनी, जो एक शिक्षा पूरी कंबाइंड करके आप लिख सकते हो वो लिखने की आप कोशिश करना। तो क्या है, प्रस्तुत एकांकी से हमें अन्याय के विरुद्ध आवाज उठाने की शिक्षा मिलती है। वजीर अली का चरित्र हिम्मत और बहादुरी से लड़ने की प्रेरणा देता है। जिस प्रकार वजीर अली अपने दुश्मन शहादत अली और अंग्रेजों से बदला लेने के लिए अकेले ही हिम्मत जुटा रहा था, उसी प्रकार हमें भी साहसपूर्वक अत्याचारी का सामना करना चाहिए। मतलब किसी तरह का अन्याय हो रहा है, कुछ हो रहा है, तो हमें चुपचाप सहना नहीं है, हमें उसके खिलाफ आवाज उठानी चाहिए, क्योंकि अन्याय जब तक हम सहते रहेंगे उस अन्याय, वो उस अन्याय को एक तरीके से हम बढ़ावा दे रहे हैं। तो इसलिए कभी भी कोई भी अन्याय हो रहा हो तो कभी भी उसको आप चुपचाप करके मत सहिए। प्रश्न संख्या 20 है, सच्चे देशभक्त में कौन-कौन से गुण होने चाहिए। अब पाठ में वजीर अली को एक सच्चे देशभक्त के रूप में प्रस्तुत किया गया है। अब उस व्यक्ति में बहुत सारे गुण थे, तो यहाँ पर आप अपनी मर्जी के हिसाब से भी लिख सकते हैं कि एक सच्चे देशभक्त में किस तरीके के कौन-कौन से कैसे गुण होने चाहिए। तो क्या दिया है यहाँ पर देखिए, सच्चा देशभक्त वही होता है जो अपने देश से प्रेम करता है। अपना देश प्रेम वह अपने क्रियाकलापों से भी प्रकट कर सकता है।
देश प्रेम प्रकट करने के लिए शत्रु से युद्ध करना ही आवश्यक नहीं है। मतलब जो दुश्मन है उससे हम लड़ाई करें जाके, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। हम अपने बिहेवियर से भी कई तरीकों से इसको प्रकट कर सकते हैं कि हम भी एक सच्चे देशभक्त हैं। अब ज़रूरी नहीं कि हम एक अच्छे देशभक्त हैं तो हम जाके बॉर्डर पे जाके लड़ाई करें तो ही हमारी देशभक्ति साबित होगी, ऐसा नहीं है। हम अगर अपने देश के अंदर रह रहे हैं तो हम भी अपने देश की अच्छाई के लिए, भलाई के लिए, उसकी प्रगति के लिए, उन्नति के लिए हम बहुत तरीके के काम कर सकते हैं, तो वो भी हमारी सच्ची देशभक्ति हमारे देश के लिए होगी। तो क्या है, अपने देश के शक्ति बोध व सौंदर्य बोध को बनाए रखकर भी हम अपना देश प्रेम प्रकट कर सकते हैं, यानी कि इसको अंदरूनी तौर पर मजबूत बनाएं, आपका प्राकृतिक सौंदर्य बढ़ाएं। अगर हम प्रकृति की भी रक्षा कर रहे हैं तो भी हम अपने देश की रक्षा कर रहे हैं। अर्थात यदि हम अपने देश की तुलना दूसरों देशों से करके उसकी कमियों को उजागर नहीं करते तो हम उसका शक्तिबोध बढ़ाते हैं। अब जब भी हम कंपेयर करेंगे तो जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं कुछ खा, हमें कंपेयर नहीं करना है, हमें अपने देश की बढ़ाई करनी है और जो कमजोरी है उसे जो है मजबूती में बदलना है। और यदि सार्वजनिक स्थानों को साफ रखते हैं, घर के बाहर गली सड़कों को साफ रखते हैं, बाहर जाकर अनुशासन में रहते हैं, तो भी हम, हम देश प्रेम का परिचय देते हैं। अतः देश हित में किया गया प्रत्येक कार्य देश प्रेम का परिचायक है। यानी कि हम देश के लिए जो भी अच्छे कार्य करते हैं वो देश प्रेम का परिचायक होता है। चाहे प्रकृति का हो, घर का हो, मोहल्ले का हो, समाज के लिए हो, कुछ भी अच्छा कार्य अगर हम कर रहे हैं तो वो देश की भलाई के लिए ही हम करते हैं। तो यहाँ पर हमारा ये प्रश्न पत्र खत्म होता है। आप सभी के आंसर सही गए होंगे, ये हमें अच्छे से पता है। क्यों? क्योंकि हम इस पाठ को पहले भी कई बार पढ़ चुके हैं, तो जाहिर सी बात है कि अच्छे से हमने पढ़ा है तो अच्छे से इनके उत्तर भी दिए होंगे। इस तरह के टेस्ट पेपर जो भी हम आपके चैप्टर वाइज लेकर आ रहे हैं उन्हें सॉल्व करिए। ये एक तरीके से आपके प्रैक्टिस पेपर हैं, आपके एग्जाम टेस्ट में आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं, तो इन्हें ज़रूर सॉल्व करते रहिएगा। हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि हमारा चैनल आपको 100% फ्री एजुकेशन तो प्रोवाइड कराता ही कराता है, लेकिन यहाँ पर आपको जितना भी कंटेंट दिया जाता है वो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होता है। जो भी टीचर्स आपको पढ़ाते हैं वो आपको बारीकी से हर एक चीज़ को समझाने का प्रयत्न करते हैं ताकि आप उन सब सारी चीज़ों को अच्छे से समझ सकें। तो आप भी पढ़िए, अपने फ्रेंड्स को भी कहिए कि यहाँ पर आएँ और अपनी एजुकेशन के को के तरह की कोई भी समस्या हो उसे आप यहाँ पर सॉल्व कर सकते हैं। Thank you for watching, bye bye.